हाँ जी भाई, क्या हालचाल है आपके? हाँ, vivo V27, जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने कहा था कि भाई vivo V27 में ना कैमरे फीचर बहुत ज्यादा है। आने वाली वीडियो में मैं कैमरे फीचर्स बताने वाला हूँ बहुत तगड़े वाले, और इस वीडियो में लगभग 20 से ज्यादा फीचर्स ऐसे बताने वाला हूँ जो बहुत काम के हैं। अगर आप vivo V27 लेने वाले हो या ले लिया है तो फिर ये वीडियो के लिए आपका एक लाइक लायक है। इस वीडियो के वीडियो पूरा देख लो आप, उसके बाद भी कर सकते हो। वैसे मेरा नाम इमरान, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel EFA। वैसे आप लोगों को बता दूं, मैंने vivo V27 का camera test किया था बाहर जाकर, वो वीडियो आपने नहीं देखा तो आई बटन पर लिंक मिल जाएगा। और कंपैरिजन वीडियो भी बनाया था Oppo Reno 8T के साथ, कैमरा टेस्टिंग की थी। पहले वो वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि उस वीडियो में हमने कैमरा पूरी तरह से टेस्ट किया था। वीडियो क्वालिटी और फोटो क्वालिटी, स्टेबलाइजेशन सब कुछ प्रैक्टिकल करके सैंपल दिखाए, वीडियो जरूर देखना। ओके, सबसे पहला जो आपको हिडन फीचर मिलता है कैमरे का, तो आप जैसे ही कैमरा ओपन करेंगे ना तो यहाँ पर देखेंगे लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पर AI का ऑप्शन मिलता है। इसे आप एनेबल करेंगे तो ये फोटो को और अच्छे से एनालाइज करेगा। ये एनालाइज करेगा कि आप जो फोटो क्लिक कर रहे हो वो गार्डन है, फूड है, या आप खुद की शक्ल लेकर फोटो क्लिक कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग ये बेटर क्वालिटी देगा। इसके अलावा यहाँ पर नेचुरल कलर का ऑप्शन मिल जाता है ऊपर, जहां पर आप चाहते हो बिल्कुल नेचुरल कलर चाहिए तो आप इसको एनेबल कर लीजिए, और जहां पर आप चाहते हो थोड़े से कलर आपको अच्छे मिल जाए तो इसको आप ऑफ कर दीजिए। वैसे ज्यादा कोई खास फर्क नहीं है, बट हाँ ये फीचर मिलता है। बैक में आपको पता ही है भाई, रिंग लाइट यहाँ पर मिल जाती है। नाइट में अगर आप फोटो शूट कर रहे हो ना किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो आपको बहुत अच्छी क्वालिटी मिलती है। अगर आप वीडियो भी शूट करते हो ना तो भी आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाती है। टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको लेंस मिलता है। इस पर क्लिक करके आप किसी भी चीज को क्लिक कर सकते हो, स्कैन कर सकते हो, चाहे वो टेक्स्ट हो कोई ऑब्जेक्ट हो, डायरेक्टली उसे गूगल पर सर्च कर सकते हो, कहाँ चीज वो मिलेगी और क्या है, सभी चीजें मिल जाएंगी। HDR flash light वगैरह है तो हर फोन में होता है, तो इसको हम कवर नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सेटिंग पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं, जैसे कि फ्रेमिंग लाइन। इस पर क्लिक करेंगे तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को या मल्टीपल ऑब्जेक्ट है उसको क्लिक कर रहे हो तो फ्रेम के अकॉर्डिंग उनको सेट करके फोटो कैप्चर कर सकते हो। लेवल यहाँ पर मिल जाता है। लेवल से आप ये सेट कर सकते हो कि आपका जो फोन है ना सही एंगल पर है या नहीं, कितना रोटेट हो रहा है, कितना मूव हो रहा है इधर उधर, वो आप सेट कर सकते हो और एक अच्छी प्रोफेशनल फोटो या वीडियोग्राफी कर सकते हो। ये चीज बहुत मायने लगती है एक अच्छे प्रोफेशनल फोटोग्राफर के लिए। यहाँ पर स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है फोटो में। ये काम क्या करता है आपको पता ही है कि OIS 50 megapixel का कैमरा है। इसमें स्टेबलाइजेशन जब इनेबल कर देते हो ना तो फोटो को और ज्यादा ऑप्टिमाइज करके स्टेबलाइज करके देता है। कई फोनों में क्या होता है कि फोटो क्लिक करते हो ना तो फेस जो है ना स्ट्रेच हो जाता है, थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है, साइड से टेढ़ा हो जाता है। अगर आप इस फोन में स्टेबलाइजेशन ऑन करके करते हो ना तो फोटो नेचुरल अच्छे और स्टेबलाइज आएंगे, ब्लरली या फिर टेढ़े वेढ़े चेहरे नहीं आएंगे। नेक्स्ट इफेक्ट मास्टर मिलता है। यहाँ पर आप कलर को बूस्ट कर सकते हो, लो कर सकते हो। बस आपको अपनी स्क्रीन पर स्वाइप लेफ्ट करेंगे तो कलर यहाँ पर डाउन होते चले जाएंगे। बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट में क्लिक करना चाहते हो तो ब्लैक एंड व्हाइट में क्लिक कर सकते हो, राइट करेंगे तो कलर बूस्ट होते जाएंगे। कई बार आपको एक क्लासिक ब्लैक एंड व्हाइट में फोटो क्लिक करनी होती है तो आप इससे कर सकते हो। बाकी वाटरमार्क को यहाँ पर आप कस्टमाइज कर सकते हो। आप चाहते हो कि आपका फोन का जो वाटरमार्क है वो दिखाई ना दे तो आप यहाँ पर खुद का सिग्नेचर ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट, ऑटो फोकस यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को मैनुअल फोकस करना तो आप मैनुअल पर क्लिक कर सकते हैं, या तो आप चाहते हैं ऑटो फोकस पर रहने देना भाई तो ऑटो फोकस पर रहने दे सकते हैं। ये नॉर्मल कैमरा मोड में फीचर मिलता है। नेक्स्ट, जब आप पोर्ट्रेट मोड पर जाते हो ना तो यहाँ पर आपको एक हिडन फीचर मिलता है, स्टाइल। जब आप इस पर क्लिक करते हो ना तो काफी सारे फोटो स्टाइल मिल जाते हैं। फिल्टर अलग है, ये ध्यान रखना। साइड में देखेंगे तो यहाँ पर फिल्टर मिलते हैं जो मोस्टली सभी फोन में होते हैं। स्टाइल में क्या है, काफी अलग अलग तरह के फ्रेम मिलते हैं और जिस स्टाइल में क्या क्या कस्टमाइज करना है वो भी यहाँ पर मिल जाता है। जिसमें फ्लैश लाइट की जरूरत है तो ऑटोमेटिक फ्लैश लाइट भी ऑन हो जाती है। और यहाँ पर ना आपको ब्यूटी का ऑप्शन मिलता है, ये बहुत सही फीचर लगा है मुझे। ब्यूटी पर क्लिक कर दो ना तो यहाँ पर आप लाइव कैमरे में face tone, buffing, whitening, profile, यानी कि ब्यूटिफिकेशन जो मोड मिलता है ना, इसमें आप लाइव ऐड कर सकते हो कि भाई आपको फेस में क्या क्या चीज़ें ठीक करनी क्या नहीं। लेकिन इससे भी ज़्यादा खास चीज़ मुझे पता क्या लगी है, यहाँ पर नीचे देखेंगे पोस्चर मिलता है, पोस्चर पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे पोज मिल जाते हैं भाई सेल्फी के लिए। आपको नहीं पता सेल्फी लेकर सोशल मीडिया पर डालनी है लेकिन नहीं पता कि कौन सा पोज है। यहाँ पर भाई साहब बहुत सारे पोज मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ना सेल्फी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा तगड़े पोज मिल जाते हैं इस तरह के। ये जो पोज बने हुए आते हैं ना, बस इसी तरह से आपको भाई ऐसे करके कैमरा रख के कर लेना है और फोटो क्लिक कर लेना, मतलब काफ़ी सारे पोज मिलते हैं। बैक कैमरे के लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारे पोज मिलते हैं, कैजुअल, कपल, फ्रेंड, पोर्ट, यानी कि अलग अलग कैटेगरी भी दी गई है। बहुत सारे यहाँ पर पोज हैं और आप अच्छी फोटोग्राफी अच्छे पोज के साथ कर सकते हो। ये मुझे ना काफी यूजफुल और तगड़ा फीचर लगा है वीवो का। और आपको पता होगा इस फोन में ना सुपर नाइट मोड मिलता है और ये फोन क्या करता है, ऑटोमेटिक एनालाइज कर लेगा कि भाई नाइट है और कितनी ज्यादा नाइट है, उसके अकॉर्डिंग ये आपको बताएगा कि आपको अपने फोन को कितने सेकेंड के लिए होल्ड करके रखना है, यानी कि स्टेबल करके रखना है। तो बेटर है कि नाइट मोड जब आप फोटो क्लिक कर रहे हो ना तो फोन को स्टैंड पर लगा दे, और भाई जितनी ज्यादा रात की अंधेरी होगी ना उतने ही ज्यादा सेकंड लेगा फोटो क्लिक करने के लिए। ये देखो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। नेक्स्ट, ये भी एक खास फीचर है, नाइट मोड में आपको एक स्टाइल का ऑप्शन मिलता है राइट में। तो यहाँ पर स्टाइल में आपको काफी सारे स्टाइल मिलते हैं, जो भी आपका थीम है या लोकेशन है उसके अकॉर्डिंग आप स्टाइल चूज कर सकते हो। ओके, अगर आप वीडियो शूट करते हो तो वीडियो शूट करने के लिए भी यहाँ पर काफी सारे फीचर मिलते हैं, कुछ हिडन भी हैं। जैसे कि यहाँ पर वीडियो में भी AI का ऑप्शन मिल जाता है, इसको एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो को एनालाइज कर लेगा भाई कैसी क्वालिटी आपको देना है। 4K में वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हो, इतना ध्यान रखना। और नेक्स्ट ये फीचर भी कमाल का है, यहाँ पर क्लिक करके देखते हो तो मूवी अलर्ट्स का ऑप्शन मिलता है, यानी कि जिस लोकेशन पर आप हो ना, जिस टाइप की लोकेशन है उस टाइप की आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, मूवी बना सकते हो। काफी सारी यहाँ पर लोकेशन मिल जाती है, जिस लोकेशन पर आप हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वीडियो शूट कर सकते हो, क्वालिटी बहुत तगड़ी मिलेगी। नेक्स्ट, यहाँ पर आप क्लिक करते हो ना तो भाई वीडियो स्टेबलाइजेशन के लिए अलग से फीचर दिए। स्टैंडर्ड पर जब आप क्लिक करके वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो स्टेबलाइजिंग ठीक ठाक होती है, मतलब आप वीडियो देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ भाई अच्छी स्टेबलाइजिंग है। लेकिन जब आप अल्ट्रा पर कर देते हो ना तो भाई हाई लेवल की स्टेबलाइजिंग मिलती है और काफी स्मूथ वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। और 4K पर करते हो तो जवाब ही नहीं। बाकी आपको वीडियो में भी ब्यूटिफिकेशन मोड मिल जाता है, यहाँ पर भी आप अपने फेस को चकाचौंध चांदनी मतलब टोन वोन लगा के मेकअप वेकअप कर सकते हो, अच्छा इनहेंस कर सकते हो। बाकी AI enhance भी यहाँ पर मिल ही जाता है। और एक कमाल की बात बताऊं जो हिडन फीचर है लेकिन बहुत तगड़ा और यूजफुल है, आप इस फोन से यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को भाई पोर्ट्रेट में शूट कर सकते हो, बैकग्राउंड ब्लर होगा आपका, और जितना चाहो उतना आप बैकग्राउंड ब्लर कर सकते हो। f1.0 aperture में भाई वीडियो शूट कर सकते हो, तो सोचो कितना ज्यादा बैकग्राउंड ब्लर होगा। बट I suggest 4.0 aperture पर ही शूट करें वीडियो, अच्छी क्वालिटी मिलती, बैकग्राउंड भी अच्छा ब्लर होता है। और आपको बता दूं जितने फीचर आपको बैक कैमरे के लिए मिलते हैं ना फोटो और वीडियो में, उतने ही फ्रंट कैमरे में भी मिलते हैं, इंक्लूडिंग 4K video recording. जी हाँ, क्योंकि सेम कैमरा है, 50 मेगापिक्सल का बैक और फ्रंट दोनों। और यहाँ पर ना आपको एक ऑप्शन मिलता है माइक्रो मूवी, यानी कि अगर आप शॉर्ट वीडियोस बनाते हो ना, रील्स, शॉर्ट या स्नैपचैट वगैरह के लिए, तो भाई यहाँ पर आपको टेम्पलेट बने बनाए मिलते हैं, तो ज्यादा एडिटिंग ज्यादा कुछ आपको करने की जरूरत नहीं है। और काफी सारी कैटेगरी भी मिलती है, फूड, ट्रेवल, नाइट, सब कुछ मिल जाता है। मोर पर आप जाते हो तो यहाँ पर भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आपको panorama, document, slow motion, pro, dual view वगैरह, ये फीचर आपको मोस्टली हर फोन में मिल ही जाते होंगे। लेकिन यहाँ पर आपको जो एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं ना, वो एक स्पोर्ट्स मिलता है और एक यहाँ पर फीचर मिलता है डबल एक्सपोजर। काफी लोग डबल एक्सपोजर में फोटो क्लिक करते हैं, अलग से ऐप यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको इनबिल्ट डबल एक्सपोजर मिल जाता है। लाइव फोटो का भी फीचर यहाँ पर मिल जाता है। इसको इनेबल करके आप किसी भी फोटो को, लाइव फोटो जब आप क्लिक करते हो ना, तो उसको आप फ्यूचर में कभी भी अपने फोन में टैप एंड होल्ड करके देखेंगे ना, तो वो GIF file की तरह होगा। और यहाँ पर एक फीचर मिलता है भाई साहब, सुपर मून। आप 20x तक जूम कर सकते हो, चांद को ये डिटेक्ट कर लेगा और यहाँ भी प्रोसेसिंग होगी और ये फोटो कुछ इस तरह का दिखाई देने लगेगा। AI processing होती है, जी हाँ। नेक्स्ट एंड लास्ट, जब आप फ्रंट कैमरे से फोटो क्लिक करते हो ना, तो यहाँ पर आपको मिलता है HD portrait. इसे एनेबल करके फोटो क्लिक करते हो ना, तो आपकी जो फोटो आएगी वो और भी ज्यादा हाई क्वालिटी की आएगी। तो ये थे वीवो के कुछ खास हिडन और यूजफुल फीचर जो शायद आपको नहीं पता होंगे और देखे भी होंगे तो आपको नहीं पता कि भाई किस काम के। I hope ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल रही होगी। आप कमेंट करके मुझे ये बताओ कि आप vivo V27 use कर रहे हो या फिर आप इस फोन को लेने की सोच रहे हैं। मुझे कंपनी वाले ने कोई पैसा नहीं दिया है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोल रहा हूं, अगर आप इस फोन को लेने की सोच रहे हो ना, तो पैसा वसूल है। कैमरा भी अच्छा है, प्रोसेसर भी अच्छा मिल जाता है और लुक वाइज भी अच्छा है, यानी कि वेस्ट ऑफ मनी नहीं है। जितनी कीमत में ये फोन आता है उतनी चीजें यहाँ पर मिलती है। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो अब तो लाइक कर दो, इतना तो बनता है। और पहली बार आए हो ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करो, नहीं तो आप जाओ चैनल पर वीडियो लिस्ट चेक करो, आपके पसंद की वीडियोस हैं तो फिर आप चाहे सब्सक्राइब कर सकते हो। नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा देना, ऑल पर क्लिक कर देना, तभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। और मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और पड़ोसी पड़ोसन का ख्याल रखना। Take care.